वेलकम टू निशाद कीचन एक बार फिर मैं एक सांदा रेसेपी लेकर के आप लोग के सामने हाजिर हो आज हम लोग बनाएंगे खड़े मसाले का गोस चले हम देखे हमें क्या क्या इंग्रेडियन्स की रिक्वार्मेंट है ये मेरे पास हाफ केजी ओनियन है जिसे हम डाइस में कट किये हैं ये हाफ केजी बकरे का गोस है टू टेबल इस्पून ओयल मस्टर ऑइल वन टेबल इस्पून क्रश किया हुआ गार्लिक ये वन इंच का सिनिमन स्टिक है दो बे लीफ है और थ्री कार्डमोन है वन टीश्पून टेर्मनिक पाउडर वन टेबल इस्पून जिंजर क्रस्ट किया हुआ वन टीश्पून सॉल्ट वन टीश्पून क्यूमिन सीड और टेन ब्लेक पेपर और ये मेरे पास ग्रीन चीली का रेड वाला पार्ट है और ड्राय रेड चीली है 55 पीस चलिए बनाना इस्टार करें चलें अब इस्कूकर में हम सबसे पहले हमने इसमें मटन डाल दिया है अब इसमें मैं सिनिमनिस्टिक बे लीफ और काडमन डालूंगी ब्लेक पेपर ये टेन ब्लेक पेपर है क्यूमिन सीड वन टीश्पून सॉल्ट वन टीश्पून टर्मरिक वन टीश्पून टीश्पून क्रस्क या हुआ जिंजर टीश्पून क्रस्किया हुआ गार्लिक यह हम ढाल दियें यह टू टीश्पून ओयल है यह हाफ कीजी प्याज है जिसे हम इसमें डाल दिये हैं आप देख सकते हैं इस तरह काटने से यह जल्दी गल जाता है फ्रेंट्स इसमें और कोई मसाले ड्ड नहीं होते हैं इसमें बस प्याज थोड़ा ज्यादा लगता है अब इन सब को हम अच्छे से mix कर देंगे और इसमें हम मर्शा बाद में डालेंगे क्योंकि अभी मैं अगर इसमें मर्शा add कर दूँ तो मर्शे के color से इस गोस का color थोड़ा different हो जाएगा चले अब हम कुकर को pack कर देते हैं अब इसे हम दो सीटी हमें इसे दिलाना है मैं इसे गैस पर रख दी हूँ बस इसे हम मुझे दो सीटी देने के बाद हम गैस ऑफ कर देंगे देखें आप मेरा यह देखा है इसे गोस को भी बनने में ज्यादा टाइम दूपी लगता है दो से एक शीटी देगा इस और शीटी देगा बस हम फ्लेम को off कर देंगे ये गोश बहुत ही कम मसाले में बनता है लेकिन ये बहुत टेश्टी होता है आप इसे रोटी के साथ सत्तू के पूरी के साथ लिटी के साथ खा सकते हैं और ये चावल डाल के साथ तो और भी टेश्टी लगता है अब इसे जरूर ट्राइब करियेगा फ्रेंड्स और मेरे रेषिपी वो पूरा देखिए पूरा देखने के बाद उसे त्राइं आप करिए अपने घर में बनाईए अगर आपको मेरी रेषिपी पसंद आती है तभी आप मेरे चानल को लाइक करिए सब्सक्राइब करिए अब देखिए हमारा मटन भी अच्छे से गल चुका है प्यास भी अब इसे हम बस इसके में जो थोड़ा सा पानी है बस इसे हम जलाएंगे और हमारा इस पानी को हमको सुखाना है मटन भी अच्छे से गल चुका है पानी को सुखाना है और हमारी गोस्ट रिडी हो जाएगी चोटाल के लें किष्ट फान जानती तिक अखरेण हैं अगर आपको डर है तो आप फानी डाल सकते हैं अब कमसे देख सकते हैं आप देख सकते हैं इसका पानी कम हो चुका है अब हम फ्लेम को हाई करके इसे जल्दी से रेडी कर लेंगे जो भी प्याज नहीं गला है आप इस तरह से मसारे को चलाइए थोजा कि थोड़ा सा प्याज अच्छे से गल जाए अब इसमें इसे भूज करके और फ्लेम आफ कर दूँगी अब यह मेरा गोस रेडी हो चुका है आप देख सकते हैं और उपर आ चुका है देखिए मैं इसे डिश आउट कर ली हूँ आप देखिए कितना अच्छा लग रहा है अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज मेरे साहरे को लाइक करिए सब्सक्राइब करिए और बेल बट चम दबाना मत भूलिए मैं चली इसे खाने और इंज्वाइ करने के लिए आप भी जाइए बनाएए खाइए इंज्वाइ करिये थैंक यू फो वाशिंग माई वीडियो अल्ला हाफेज